क्या करते हैं अभी यहाँ पे सबसे पहले तो मैं ना, हाँ लॉजिक देखो, आपको एक बात समझ में आ गई कि किसी मेमोरी में अगर आपने 153 रखा, आप पहले ये बता दो मुझे 64 डिवाइडेड बाय 2 कितना होता है और 64 मॉड 2 कितना होता है, ये अब मैं आपसे जवाब जानना चाहता हूँ। पीछे तुम दोनों से जवाब जानना चाहता हूँ, क्या बता सकते हो तुम दोनों? हाँ तुम तीनों भी बता सकते हो। 64 डिवाइडेड बाय 2 कितना? तुम बोल रहे हो 32, सही जवाब है। अगर आप किसी भी नंबर को 2 से डिवाइड करते हो तो हमें पता चल सकता है कि उसका रिजल्ट क्या आएगा। करके देख लेते हैं। 64 डिवाइड 2 थ्री ज़ा 6, 2 टू ज़ा 4, ये 4 नीचे आया, उसके बाद 2 टू ज़ा 4, 0। सही बोले आप, तुम सही बोले। अब बोलो 64 मॉड 2 कितना होगा? हाँ तुम बोलो। 0, सही जवाब है। 0 मतलब रिमाइंडर। मॉड करने पे हमेशा याद रखना रिमाइंडर मिलता है, और डिवाइड करने पे हमेशा याद रखना क्वोशंट मिलता है। हम लोग वो क्या बोलते थे, बाकी बोलते थे इसको, बाकी जो बच जाता था उसको बाकी बोल देते थे। हिंदी में ना शेषफल बोला जाता है, इसको भागफल बोलते हैं। अब हर लैंग्वेज में अलग-अलग शब्द हैं, जैसे आ, बोला जाता है, जैसे अभी मैं रिमाइंडर बोल रहा हूँ, रिमाइंडर, क्वोशंट, ऐसे अलग-अलग, ठीक है, उससे हमें मतलब नहीं है, मतलब मॉड करने पे हमें ये मिलता है, ठीक है। अब आपसे जानना चाहता हूं, मैं इसका जो 3 मुझे दिखाई दे रहा है इस समय 3, उसको अलग मेमोरी में रखना चाहता हूं। मान लेते हैं इसका नाम एक्स है, इसका नाम ए है, इसमें 3 रखना चाहता हूं, इसका नाम बी है, इसमें 5 रखना चाहता हूं, इसका नाम सी है, इसमें 1 रखना चाहता हूं, ताकि ए का क्यूब करूं, बी का क्यूब करूं और सी का क्यूब करके उनकी एडिशन करके डी में रख दूं। अब बाद में ना यदि लिख दूं डी बराबर है एक्स के तो it is Armstrong, else it is not, ऐसा करेंगे हम लोग। तो कैसे टुकड़े करूं इसके, कैसे इस 3 को अलग करके ए में रखूं, क्या लिखूं मैं एक्स, क्या लिखूं कि उसका रिजल्ट ए में रख दूं तो 3 आ जाए उसके अंदर। क्या लगता है 153 के साथ क्या किया जाना चाहिए? मॉड किया जाना चाहिए। किसके साथ? 150 के साथ। चलो तुमने बोला 150 के साथ।
क्या लगता है कि मैं हर बार कोई भी नंबर अगर एंटर करूं, एंटर अ नंबर बोलने पे मैंने 153 डाला, हो सकता है कि मैं आ, कभी 30 एंटर करूं, कभी 407 एंटर करूं, तो क्या हर बार 150 से ही करना है? पूछ रहा हूं। नहीं, अगर 150 से करते हो मॉड तो यहाँ पे आ गया 150, ये क्या है, x कितना है 153, 150 वन जा 150, क्या बचा 3। सही बोले 3 तो आ गया, लेकिन क्या लगता है हर नंबर के लिए 150 सही है? हर नंबर के लिए नहीं है, इसी के लिए सही है, 150 से एक सौ उनसठ के बीच वालों के लिए सही है, बाकी और किसी के लिए नहीं, तो फिर प्रॉब्लम है ना, इसलिए 150 तो नहीं यूज करूंगा मैं, मैं यूज करूंगा 10। आप बोलोगे कैसे 10 से कैसे होता है, बताओ, बताता हूं। 153 10, 10 वन जा 10, क्या बचा 5, 3 आया, 10 फाइव जा 50, खुद पढ़ो क्या बचा, बचा। अब अगर 153 के जगह पे 407 लिखता, 10 वन जा, अभी 407 मैंने लिखा हुआ है, यहाँ पे 10 फोर जा 40 हो जाएगा, तो आप बोलोगे अरे इधर तो डायरेक्ट 0 आ गया, 7 लिख दो, लेकिन यहाँ पे 0 आएगा, पता है कि नहीं ये चीज, क्योंकि यहाँ पे 0 था, आपने डायरेक्ट किया इसलिए वहां पे 0 ऐड हुआ। अब 0 आने के बाद देखो क्या बचा, 7 डायरेक्ट बच रहा है। कोई और एग्जांपल ले लूं, 371 ले लेता हूं, ये देखो 371, 10 थ्री जा 30, क्या बचा 7, कुछ नहीं बचता तो इधर 0 लिख देता, बचा ना कुछ, 7 लिखा, यहां से क्या बचा 1, 10 सेवन जा 70, क्या बचा, हाँ मतलब मॉड 10 से करना बड़ा अच्छा है। ठीक है, चलो आपने किया पहली बार, x में कितना है 153, मॉड 10 किया, क्या आया 3 आया, a में 3 गया। चलो b में अब रखवाना है 5, क्या लिखूं? तुम बोल रही हो x डिवाइडेड बाय 10 करने पे ये मिलता है, मुझे 5 चाहिए, मुझे 15 नहीं चाहिए। अच्छा मतलब आप बोल रहे हो कि पहले x को डिवाइड करो 10 के साथ, आपका पहला बात ये है, और उसका जो रिजल्ट आएगा करके देखता हूं।
वैसे x को डिवाइड करोगे टेन से तो फिफ्टीन मिलता है। अच्छा आपका ये बोलना है कि फिफ्टीन को रख दो y में, मान लेते हैं y में रख दिया किसको, फिफ्टीन को। X में कितना पढ़ो 153, डिवाइडेड बाय टेन करने पे क्या मिलेगा फिफ्टीन, मॉड करने पे तो थ्री मिलता है, थ्री रख चुके हो ए में। अब आप बोल रहे हो x को डिवाइड करो टेन से फिफ्टीन मिला, y में रखा रखा। अब आप क्या बोल रहे हो पता है, इसको y को मॉड करो टेन से, हमेशा लास्ट डिजिट मिलता है। जैसे 153 को 10 से मॉड किया तो थ्री मिला, वैसे ही 15 को मॉड करोगे 10 से तो 5 मिलेगा। करके देख लो मिलता है क्या। 15 को मॉड करो किससे, 10 से, टेन वन जा टेन, हाँ मिला। तो इसको कहाँ रखूं, बी में, बी में ही बात हुई है फाइव रखने की, तो बी में रख दिया। अब और एक बच गया वन, अरे तो वन इधर आया है ना, क्या करने पे वन आया था, y डिवाइडेड बाय टेन करोगे तो वन आ जाएगा, ठीक है। Y में कितना पंद्रह, पंद्रह को डिवाइडेड बाय दस से करोगे तो वन ही आएगा। इसको रख दो C में, बस हो गया। C में वन आ गया, फाइव आ गया, थ्री आ गया, बस हो गया। तो a into A into A करो, b into B into B करो, c into C into C करो, एडिशन करके d में रखवा दो, फिर कंपेयर करो, यदि d करके देखते हैं। एक तरीका ये है, अभी और एक तरीका वाइल लूप वाला, ये आसान तरीका है। जब आप कॉलेज वगैरह में कहीं इमरजेंसी लग गया, आपको वो वाइल वाला तरीका नहीं आ रहा है, तो आप इस तरीके को यूज करो। दिखाता हूँ। अभी एक का आया है ऑनलाइन ऐप का नेम क्या है, कौन से ऐप का, पहले तो वो भी बताया करो मुझे। इसको सेव कर लेता हूँ मैं अपने उसी फोल्डर में और इसका नाम रख देता हूँ Armstrong number dot C. Main से प्रोग्राम शुरू होगा। अभी वहाँ पे एच टी एम एल का क्लास है सर का, गेट सी एच, इस तरीके से देखो, तुम लोगों का नहीं है ना। इसके बाद यहाँ पे क्या क्या चाहिए, मेमोरीज चाहिए मुझे। आ, मुझे याद आती है इंट ए याद आ रही है, बी याद आ रही है, सी याद आ रही है, एक्स याद आ रहा है। बाद में और याद आए तो बना लेना, अभी इतना रख दो। पहला मैसेज दे दो प्रिंटफ। जब आप प्रोग्राम नहीं बना पाओगे, आपके सामने आउटपुट स्क्रीन होनी चाहिए, वहां पे पहला मैसेज क्या दिखना चाहिए, एंटर अ नंबर। आपको ये पता करना है आर्मस्ट्रांग है कि नहीं, पहले एंटर तो करवाओ। तो प्रिंटफ एंटर अ नंबर, ये मैसेज पढ़ के यूजर एक नंबर एंटर करेगा। आ, उसके बाद तो आपको स्कैनएफ लिखना पड़ेगा ताकि वो नंबर एंटर करवा पाए, स्कैनएफ, और उसे रखवा दो एक मेमोरी में एक्स नाम की, बस हो गया। अभी हमारी बात हुई एक्स में मान लेते हैं कितना है 153। आपसे पूछना है मुझे 153 है किसमें, एक्स में, तो मुझे सिर्फ थ्री चाहिए, तो क्या लिखना पड़ेगा, थ्री चाहिए, थ्री निकालना है, थ्री को अलग करना है, मॉड करना पड़ेगा एक्स मॉड टेन, मॉड करने पे रिमाइंडर मिलता है, वही थ्री मिलेगा। इसको रखवा लेते हैं ए नाम की मेमोरी में, किसको, थ्री को, एक्स को नहीं, थ्री को। एक्स मॉड टेन करने पे जो मिलेगा वो ए में रखना है। एक्स में कितना है? वन फिफ्टी थ्री है। वन फिफ्टी थ्री मॉड टेन अगर करोगे ना आप, ये एक्स मत देखो इसको, इसको आप वन फिफ्टी थ्री समझो, मॉड टेन करोगे मिल गया इस तरीके से। उसके बाद ए में आ चुका है क्या? थ्री। अब मुझे ना बीच का फाइव चाहिए, तो कभी भी याद रखना बीच के डिजिट को निकाला नहीं जा सकता। क्या करो, लास्ट वाले को हटा दो, थ्री को हमेशा के लिए हटा दो, ताकि लास्ट में कौन बचे? फाइव। अब वन फिफ्टी थ्री, जैसे आपको क्या लग रहा है, इस फाइव को क्या लग रहा है, अरे यार ये ना मेरे रास्ते का कांटा बन रहा है, मैं लास्ट डिजिट नहीं माना जा रहा हूं इसकी वजह से, इसको हटाने का प्लान करो। ये हट गया तो लास्ट में ये आ ही जाएगा। लास्ट वाले को बड़ा आसान है, आसानी से आप मॉड टेन कर दोगे तो लास्ट डिजिट मिल जाता है। अब बीच में होने की वजह से नहीं मिल रहा है ना, इसको साफ करना है यहाँ से। तो इन्होंने क्या किया पता है, एक्स को डिवाइड कर दिया टेन से। एक्स को डिवाइड करोगे टेन से, कैसे? वन फिफ्टी थ्री को डिवाइड करोगे टेन से, टेन वन जा टेन बचा फाइव, टेन फाइव जा बचा फिफ्टी और इधर आ गया थ्री। डिवाइड करने पे देखो क्या मिलता है, फिफ्टीन। थ्री तो गायब हो जाता है, वो तो नीचे चला जाता है। तो डिवाइड करके एक नया रिजल्ट जनरेट करो और उसको रखवा दो वाई में। वाई में क्या आ गया, फिफ्टीन आ गया कि नहीं? इस फिफ्टीन के साथ अब ऑपरेशन करो, वाई मॉड टेन करो, क्या मिलेगा, फाइव मिल जाएगा। उसको बी में रख लो और जैसे ही वाई मिला, मतलब आपने क्या किया, वाई में कितना था, फिफ्टीन था, टेन, टेन वन जा टेन, क्या बचा, फाइव मिला ना, फाइव किसको, बी को, जब आपने मॉड किया होगा टेन से। लेकिन इधर कौन है, वन भी चाहिए ना आपको, तो y डिवाइडेड बाय टेन करके वन ले लो ना और उसको रख दो ना सी में। हाँ करता हूँ ना वही, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ c equal to y divided by ten, बस बात खत्म हो गई। इतना ही करना है आपको और ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। बड़ा सिंपल सा कोड होता है, कुछ अलग से करने की जरूरत नहीं है आपको। और बस ये तीन स्टेप हो गए। फिर आपको क्या करना है, a into a into a into a plus bracket लगा दो तो सही रहेगा, और इसको रखवा दो डी नाम की मेमोरी में अभी बनाई नहीं है। उसके बाद b into b into b plus c into c into c और इसका जो रिजल्ट आएगा डी में आया है ना, यदि डी बराबर है किसके, एक्स के, तो बोल दो it is Armstrong number, it is Armstrong. बस प्रोग्राम खत्म है। लेकिन एक तरीका ये है, एक और है, वो अच्छा वाला तरीका बाकी है अभी। अगर थ्री डिजिट रहा ना तो ये तरीका सही है, three digit number. Four digit रहा तो नहीं, फाइव डिजिट रहा तो नहीं, टू डिजिट रहा तो नहीं। तो उसके लिए क्या करना है वो करेंगे, वो तरीका थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन अच्छा है। It is Armstrong, it is not Armstrong, क्योंकि अगर ये समझ गए ना वो अभी नया वाला तरीका, आपके आठ से दस प्रोग्राम कवर हो जाएंगे उससे रिलेटेड। इतना इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, देखते हैं इसको चला के। हाँ लेकिन सारी मेमोरीज बनानी पड़ेगी, नहीं तो अपना काम नहीं चलने वाला। एक्स है और कौन है, और बस रन करते हैं। वन फिफ्टी थ्री, अरे it is Armstrong number आ रहा है, सही तो है, देख लूं पहले और कोई आ रहा है। फोर जीरो सेवन, हाँ आ रहा है, सही तो है। इसके बाद ये करता हूँ four zero eight, four zero eight, it is not, लो हो गया, सही तो है। इतना सा ही प्रोग्राम है, इसमें से कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हो। देख लो आपके सामने पूरा प्रोग्राम है।